हेलो दोस्तों, आज हम आडू खाने के फ़ायदों के बारे में जानेंगे। आडू खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन, एंटीऑक्सीडेंट्स और मिनरल्स वज़न कम करने के साथ आँखों की रोशनी बढ़ाने में भी मदद करते हैं। साथ ही इसके रोज़ाना सेवन त्वचा को डिटॉक्स करके ग्लोइंग भी बनाता है। चलिए आज हम आपको आडू खाने के कुछ ऐसे फ़ायदे बताते हैं, जिसके बाद आप भी इसका सेवन शुरू कर देंगे। वज़न रखें कंट्रोल। अगर आप वज़न कंट्रोल करना चाहते हैं तो नियमित आडू का सेवन करें, क्योंकि कम कैलोरी वाला फल है, जिसके सेवन से शरीर को एनर्जी तो मिलती ही है, लेकिन वसा कंट्रोल में रहती है, जिससे वज़न नियंत्रित रहता है। यदि आप इसे नाश्ते में खाते हैं तो लंच टाइम तक आपको कुछ खाने की ज़रूरत नहीं होती। भूख कम लगने से भी वज़न कंट्रोल में रहता है। इम्यून सिस्टम बूस्ट। आड़ू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है, जो शरीर में एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करती है, जिससे इम्यून सिस्टम मज़बूत बनता है और हानिकारक बीमारियाँ शरीर से दूर रहती हैं। इसलिए अपने रूटीन लाइफ में इसके सेवन को ज़रूर करें, क्योंकि यह आपको छोटी से लेकर बड़ी प्रॉब्लम से बचाने का काम करेगा। आँखों के लिए बेस्ट। आड़ू में विटामिन ए भी मौजूद होता है, जिससे आँख का रेटिना स्वस्थ रहता है। इसके अलावा इसमें बीटा कैरोटीन भी मौजूद होता है, जो विटामिन ए की मात्रा बढ़ाता है। आँखों की रोशनी बढ़ाने में भी यह अहम भूमिका निभाता है, इसलिए उनकी डाइट में इसे ज़रूर शामिल करें। किडनी को रखें हेल्दी। किडनी हमारे शरीर का अहम हिस्सा है, जिसका स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप किडनी संबंधी समस्या से जूझ रहे हैं तो आड़ू का सेवन करें, क्योंकि इसमें पोटेशियम होता है, जो किडनी के लिए हेल्दी माना जाता है। यह आपके यूरिनरी ब्लैडर के लिए एलेजिंग एजेंट की तरह काम करता है। पाचन को रखें मज़बूत। पेट संबंधित समस्याएँ जैसे पेट में दर्द, कब्ज, गैस, बवासीर है तो नियमित आड़ू का सेवन करें। यह लीवर से विषैले पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे पेट संबंधित समस्याएँ भी दूर रहती हैं। इसके अलावा इसका रस बच्चों में होने वाली जॉन्डिस रोस में भी फ़ायदा पहुंचाता है। इसकी ताज़ी पत्तियों का जूस बनाकर पीने से पेट के कीड़े भी मर जाते हैं। खून की कमी पूरी। अगर आपको खून की कमी यानी आप एनीमिया से जूझ रहे हैं तो अपनी डाइट में आड़ू को शामिल करें, क्योंकि इसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है, जो शरीर में रेड ब्लड सेल्स की मात्रा बढ़ाकर एनीमिया से राहत दिलाने में मदद करता है।
हड्डियाँ बनाए मजबूत। आड़ू विटामिन सी और कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होता है, जिसके सेवन से हड्डियों व दांतों को मजबूती मिलती है। इसके नियमित सेवन से महिलाओं में होने वाले ऑस्टियोपोरोसिस नामक रोग भी दूर रहता है और गठिए के मरीजों के लिए तो यह रामबाण फल माना जाता है। गर्भावस्था में फायदेमंद। गर्भावस्था में आड़ू का सेवन लाभकारी होता है, क्योंकि इसमें मौजूद विटामिन सी गर्भ में पल रहे बच्चे की हड्डियों व मांसपेशियों को मजबूत बनाता है। इसके अलावा इसमें मौजूद फाइबर शरीर से विषैले पदार्थों को निकालने, पाचन को दुरुस्त रखने व आंतों की सफाई करने में मदद करता है। ग्लोइंग स्किन के लिए आड़ू से बने फेस पैक से स्किन ग्लोइंग बनती है। फेस पैक बनाने के लिए ब्रश आड़ू के बीज निकाल कर उसका पेस्ट बना लें। फिर इसमें अंडे को मिलाकर पेस्ट तैयार करें। चेहरे और गर्दन पर लगाएं और 25 से 30 मिनट तक लगाकर रखें। बाद में ठंडे पानी से चेहरा धो लें। इस फेस पैक को हफ्ते में एक बार इस्तेमाल करें, इससे स्किन ग्लो करेगी। झुर्रियाँ होगी गायब। आप अपने चेहरे की झुर्रियों को गायब करना चाहते हैं तो आड़ू और टमाटर को एक साथ पीसकर पेस्ट तैयार करें। अब इस पेस्ट को 10 से 15 मिनट के लिए अपने चेहरे पर लगाएं। इससे झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी और चेहरा बिल्कुल साफ करेगा। पिंपल्स से राहत। गर्मियों में ऑयली स्किन वालों की पिंपल की समस्या ज़्यादा परेशान होना पड़ता है। ऐसे में पिंपल्स को दूर रखने के लिए आड़ू फेस पैक बनाकर लगाएं। आड़ू के पेस्ट में नींबू का रस मिलाकर 20 मिनट तक अपने चेहरे पर लगाएं। इसके बाद चेहरा ठंडे पानी से धो लें। इससे स्किन बिल्कुल फ्रेश व पिंपल्स फ्री दिखेगी। ड्राई स्किन के लिए बेस्ट। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आड़ू के पेस्ट को चेहरे पर हल्के हल्के हाथों से सर्कुलेशन में 10 मिनट तक रगड़ें। थोड़ी देर बाद चेहरे को हल्के गुनगुने पानी से धो लें। इससे ड्राई स्किन की समस्या दूर रहेगी और स्किन ग्लो करेगी।